Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। Varsha का घर जंगल के करीब है। गर्मी के कारण पानी की तलाश में एक शावक उसके घर के पास के कुएं में आ गिरा। शावक यानी कि कब, जानवर का छोटा सा बच्चा। फिर Varsha ने क्या किया, कहानी सुनते हैं और जानते हैं। कहानी का शीर्षक है पानी की आवाज़ें। Original story the sound of water by Pratham Books. कहानी लिखी है Shalini Srinivasan, चित्रांकन Debasmita Dasgupta, हिंदी में अनुवाद Manohar Notani. कहानी का वाचन Asawari Doshi. गर्मी बहुत थी। Varsha के घर के आसपास के जंगल सूख कर भूरे और पीले हो गए थे। ज्यादातर पत्ते जमीन पर थे, ना कि पेड़ों पर। उफ, कितनी गर्मी है, Varsha रुआसी होकर बोली। काश एक तालाब होता तो मैं उसमें तैरती। कम से कम हमारे पास पीने का पानी तो है, Appa बोले। बहुत से लोगों और जानवरों के पास तो वो भी नहीं है। उस रात Varsha ने सपने में पानी देखा। सपने में उसे एक आवाज सुनाई दी, धम धड़ाम, चपाक छपाक। वो उछलकर जाग पड़ी। उसका दिल जोरों से धक धक कर रहा था। Varsha ने झांक कर अपने बिस्तर के नीचे देखा, वहां तो कुछ भी नहीं था। आवाज अब धीमी पड़ गई थी। छप छपाक सर। Varsha बिना आवाज किए खिड़की तक गई और वहां से उसने बाहर की ओर झांका। बगीचा सुनसान था। अगली सुबह Varsha बगीचे में बैठी एक मेंढक को निहार रही थी। तभी उसे ये आवाज सुनाई दी, खिर खिच छपाक। Appa, क्या आपने वो पानी वाली आवाज सुनी? उसने पूछा। नहीं तो, जाओ जाकर पढ़ाई करो, Appa ने कहा। दोपहर के भोजन के समय वो आवाज फिर बदल गई थी। कर छपाक सर। Varsha को लगा मानो बड़े बड़े पंजे घर की दीवार को कुरेद कुरेद कर कुएं में गिरा रहे हैं। Appa, आपको यह आवाज तो जरूर सुनाई पड़ी होगी, वो चिल्लाई। अरे ये तो तुम सांभर सुड़क रही हो बस, Appa बोले। पूरे दिन Varsha ये आवाज सुनती रही। आवाज तो लगातार बदलती और घूमती फिरती रही। छप छपाक सर।
हिस, छपाक छप, और पूरे दिन Appa ने कुछ नहीं सुना। Varsha को लगा क्या Appa को कम सुनाई देने लगा है और क्या बाहर बगीचे में कोई विशाल पानी का दैत्य छुपा हुआ है। दैत्य यानी कि राक्षस। उस रात Varsha सो न सकी। छप छपाक छप छपाक ये आवाज होती रही। Varsha को लग रहा था जैसे कोई पानी का राक्षस घर के पीछे घूम रहा हो। उसे एक बढ़िया आइडिया आया। कुआं। उसने तय किया कि वो उसमें झांक कर देखेगी। आह, तो ये कोई राक्षस न था, बस तेंदुए का एक बच्चा था, भीगा और भूखा। हेलो बच्चे, Varsha बोली, मैंने कल रात तुम्हारे गिरने की आवाज सुनी तो थी, तुम्हें जरूर भूख लगी होगी ना? भीगा हुआ तेंदुए का शावक धीमे से गुर्राया। ऊपर चढ़ो बच्चे, Varsha ने कहा, लेकिन बच्चा पायदान पर ही अड़ा रहा। Varsha ने फिर कोशिश की, यहां यहां, अरे बच्चे इधर इधर बच्चे, लेकिन बच्चा जो है जस का तस रहा। Varsha अंदर भागी और रात का बचा कुचा खाना लेकर आई। क्या तेंदुओं को मछली खाना अच्छा लगता होगा, उसने सोचा। Varsha ने सीढ़ी पर मछली की कतार जमाई। हम्म, मछली, Varsha ने प्यार से कहा, बच्चे ये लो ये लो खाना खाओ। शावक ने ऊपर चढ़ मछली लपकी और वापस कुएं के अंधेरे में चला गया। डरो मत डरो मत, Varsha बोली। वो बैठी रही चुपचाप बच्चे की राह तकते। इसके बाद उसे झपकी लग गई। सारी मछली गटक लेने के बाद जब तेंदुए का बच्चा कुएं से बाहर निकला तब सुबह हो गई थी। वो बर्तन की तरफ गया और उसमें रखी मछली भी चट कर गया। ये सब क्या है? Appa चिल्लाए। तेंदुआ लपक कर पेड़ पर जा चढ़ा। हाँ? हाँ, Varsha ने उबासी लेकर कहा, वो तेंदुआ है Appa, वो कुएं में गिर गया था। तेंदुए ने एक धीमी सी हिस हिस की। ये जंगली जानवर है, तुम्हें चोट पहुंचा सकता है Varsha, Appa ने डांटा। ये बेचारा कुएं में जा फंसा था, Varsha ने गुस्से में जवाब दिया, और वो भूखा भी था। मैं वन विभाग को बुला रहा हूं, वो इसे ले जाएंगे, Appa बोले। वन विभाग कर्मचारी को पूरा दिन लग गया तेंदुए को पेड़ से नीचे उतारने में।
मैं अपना तेंदुआ उसे नहीं दूँगी, Varsha ने Appa से फुसफुसा कर कहा। ये तुम्हारा तेंदुआ नहीं है, वन विभाग की महिला बोली। इसका घर जंगल में है। यदि तुम इसे अपने पास रखोगी तो तुम्हें जेल जाना पड़ सकता है। बिल्कुल, Appa भी हंसकर बोले। जेल ना जाना Varsha के लिए इस वर्ष के जन्मदिन का उपहार है। विभाग की महिला अपनी जीप में चढ़ी। इस हफ्ते ये तीसरा जंगली जानवर है जिसे मैंने बचाया। गर्मी के कारण बहुत से जानवर पानी की तलाश में भटक रहे हैं, वो बोली। अगर आप घर से दूर एक छोटा सा तालाब बना दे तो जंगली जानवर उससे सुरक्षित तरीके से अपनी प्यास बुझा पाएँगे। तेंदुए ने हाँ में हुंकार भरी। बाय बाय बच्चे, Varsha ने जोर से कहा। वो तब तक हाथ हिलाती रही जब तक वो जीप पूरी तरह से ओझल ना हो गई। Varsha Appa की ओर मुड़ी। क्या हम तालाब बना सकते हैं? उसने पूछा। अपनी पढ़ाई करो, Appa बोले। बनाते हैं ना Appa, Varsha बोली। प्यासे जानवर फिर कुएँ में नहीं गिरेंगे और मुझे उन्हें निकालना भी नहीं पड़ेगा। Appa बोले, ठीक है, पर तुम ही ये सारा काम करोगी। Varsha ने अपनी बाकी बची छुट्टियाँ तालाब के लिए मिट्टी खोदने और खोदने और खोदने में लगा दी। ये तालाब तुम्हारा हाँ, जन्मदिन का उपहार, Appa हाँफ रहे थे। मुझे लगा मेरा जेल ना जाना मेरे जन्मदिन का उपहार था, Varsha बोली। Appa इतने थके हुए थे कि जवाब देना उनके लिए मुमकिन नहीं था। काले बादल और तूफान लिए monsoon आया। एक हफ्ते बाद Varsha का जन्मदिन था। जन्मदिन मुबारक हो, Appa बोले। दूरबीन, मैंने समझा तालाब मेरा उपहार था, Varsha बोली। रुको, नहीं नहीं, जेल ना जाना ये मेरा उपहार था ना। हम्म, ये बस आखिरी उपहार है तुम्हारा, Appa ने कहा। अब और नहीं। हाँ। दूरबीन से Varsha तालाब को गौर से देख सकती थी। वो पूरी तरह से भरा हुआ था। मेंढक टर टर कर रहे थे। एक सफेद सिर वाली चील पानी के ऊपर भूख से मंडरा रही थी। आपको मेंढकों का टर्राना कैसा लग रहा है Appa? कहाँ, मैं तो नहीं सुन पा रहा। हम्म, मेरे पास आपके लिए एक उपहार है Appa, Varsha बोली। हम लोग अगले हफ्ते कान के डॉक्टर के पास जा रहे हैं। ये आपके लिए बिना जन्मदिन का उपहार।
कैसी लगी ये प्यारी सी कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए Books That Speak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। स्टोरी टेलिंग सेशंस के अपडेट के लिए डिस्क्रिप्शन में whatsapp group की जानकारी दी गई है, आप ज़रूर ज्वाइन करिएगा। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।